जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप फ्रेंड्स? JOAIT 817 Typing test में इसकी प्रोसेसिंग में स्टे लग गया है। कारण क्या है, मुद्दा क्या है, यह तो आप सभी जानते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करेंगे कुछ ऐसे क्वेश्चन व डाउट्स के बारे में जो सभी कैंडिडेट्स के मन में उठ रहे हैं। पहला जो डाउट है वो है फ्रेंड्स Typing test को लेकर कि Typing test कब शुरू होगा। नेक्स्ट जो डाउट की बात करें तो फ्रेंड्स वो सीट के रिगार्डिंग है कि क्या सीट्स कम हो जाएगी। हालांकि इन क्वेश्चन से संबंधित, इन डाउट से संबंधित पहले ही बहुत खूब वीडियोस बन चुकी है, लेकिन फ्रेंड्स आज की वीडियो में बात करूंगा बिल्कुल लॉजिक व नोटिफिकेशन के साथ, तो वीडियो में अंत तक बने रहे। फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं Typing test की रिगार्डिंग कि आपका जो Typing test होना है क्या वो छः तारीख से शुरू होगा, क्या जो स्टे लगा है वो हट जाएगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं मोस्ट प्रोबेबिलिटी है, चांसेस यही है कि आपका जो स्टे है वो हट जाए, आपके प्रोसेसिंग से स्टे हट जाए। हाँ, ये हो सकता है कि आपके फाइनल रिजल्ट के लिए स्टे रह सकता है कि फाइनल रिजल्ट तब तक ना शो हो जब तक डिसीजन ना हो जाए। फ्रेंड्स 99% मेरी प्रिडिक्शन मानो तो दोस्तों 100% चांसेस है कि आपका जो ये Typing test में JOAIT की जो प्रोसेसिंग में स्टे लगा है वो हट जाएगा। वो मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ दोस्तों, मैं इतना श्योर क्यों हूँ कि आपका Typing test से ये स्टे हट जाएगा। दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो ये 556 post code 556 वो भी JOAIT की ही थी। 2016-17 का ये मामला है, तब से ये कोर्ट में चला है, पेपर हुए, एग्जाम हुए, फिर से कोर्ट में चला गया। ठीक है फ्रेंड्स, अब उसमें हुआ क्या, जब इसका डिसीजन आया 2019 फरवरी 2019 के दौरान इसका रिजल्ट आया था आपके High court से, उसने क्या बोला कि बिल्कुल स्ट्रिक्ट आरएमपी रूल के तहत आप JOAIT 556 के कैंडिडेट की भर्ती करिए। स्ट्रिक्ट आरएमपी रूल के तहत JOAIT के जो कैंडिडेट है 556 में उनकी भर्ती कीजिए। अब उसमें हुआ क्या दोस्तों, उसमें हुआ ये कि जो प्राइवेट डिप्लोमे वाले कैंडिडेट्स थे जिन्होंने प्राइवेट किसी भी इंस्टीट्यूट से डिप्लोमा किया था वो भी बाहर हो गए, या फिर ऐसे कैंडिडेट जो हायर डिग्री वाले थे, एमएससी थे इन कंप्यूटर साइंस, ठीक है दोस्तों, इस तरह से एमटेक बीटेक कंप्यूटर में, तो वो भी बाहर हो गए। सिर्फ वही कैंडिडेट्स इसमें अंदर हुए जो कैंडिडेट्स सरकारी डिप्लोमा होल्डर थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऐसे में बहुत सारी सीटें वेकेंट भी रह गई, खाली भी रह गई, लगभग साढ़े छः सौ सीटें, छः सौ पच्चीस सीटें भरी और लगभग साढ़े पाँच सौ सीटें खाली रह गई। अब इसके बाद क्या होता है दोस्तों, मैं आपको बता दूं, हालांकि किसी को भी ये जानकारी नहीं होगी, बहुत कम ऐसे कैंडिडेट्स होंगे जिनको ये जानकारी होगी कि आपका 556 का मामला High court के अलावा सुप्रीम कोर्ट में भी है। टाइपिंग में स्टे लगी है, ये टेम्परेरीली है। क्यों? क्योंकि जो स्टे लगा है वो मात्र सताईस से लेकर पाँच तारीख तक लगा है। इसका मतलब जो बोर्ड ने स्टे लगाया वो कुछ एक कैंडिडेट्स के लिए इसलिए लगाया ताकि यदि बोर्ड हमारे फेवर में फैसला देता है तो एकदम से टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट करें। कोर्ट प्रोसेसिंग को पूरा भी तो रोक सकता था, टाइपिंग टेस्ट को पूरा भी तो रोक सकता था। वो इसलिए नहीं रोकी क्योंकि जो जज साहिब है वो केस को स्टडी करना चाहते हैं। मैं आपको बता दूं ये पाँच सौ छप्पन में बहुत केसेस है, इसलिए ये स्टे लगा। बहुत सारे कैंडिडेट्स के मन में ये सवाल उठ रहे हैं, क्या सीट कम हो सकती है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं सीट्स को कम किया जा सकता है कोर्ट के डिसीजन पर, और हाँ यहाँ तक कि बोर्ड खुद भी सीट्स कम कर सकता है, लेकिन आठ सौ सत्रह में ऐसा चांसेस भी नहीं लग रहे। post code आठ सौ सत्रह जो JOAIT की है इसमें ऐसा भी नहीं लग रहा कि सीट्स कम होंगी। वो इसलिए मैं आपको बता देना चाहता हूं सभी की सभी जो ठीक है दोस्तों साढ़े पाँच सौ सीटें बची थी पाँच सौ छप्पन में, वो सारी की सारी नहीं मर्ज हुई है। लगभग साढ़े पाँच सौ, पाँच सौ इकतीस बत्तीस सीटें बची हुई है। ठीक है दोस्तों, तो वो सारी की सारी नहीं मर्ज हुई। कुछ सीटें ऐसी उसमें पहले से ही वेकेंट रखी गई है जो केस सुप्रीम कोर्ट में है। बाकी जो भी सीट्स है वो आपकी आठ सौ सत्रह में ही रहने वाली है, क्योंकि जो कोर्ट ने डिसीजन दिया है आपका दो हज़ार उन्नीस में, वो ये दिया था कि स्ट्रिक्ट आरएमपी रूल के तहत ही आपको भर्तियां करनी है पाँच सौ छप्पन में। दोस्तों ये है वो नोटिफिकेशन जिसके तहत JOAIT के लिए आवेदन किया था। इक्कीस नौ दो हज़ार बीस को ये नोटिफिकेशन रिलीज हुई थी। उसके बाद आपने फॉर्म फिल किए थे छब्बीस नौ दो हज़ार बीस से। उस समय जब ये नोटिफिकेशन हुई थी लगभग ग्यारह सौ साठ, ग्यारह सौ साठ वैकेंसियां थी। आप यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स, आपकी ये है ग्यारह सौ साठ वैकेंसी टोटल। ठीक है फ्रेंड्स, post code आठ सौ सत्रह जूनियर ऑफिसर असिस्टेंट। लेकिन उसके बाद साढ़े पाँच सौ, पाँच सौ साठ, सत्तर के करीब फिर से वैकेंसी आपकी इसमें ऐड हो गई, वो बनी आपकी अठारह सौ उनहत्तर। ठीक है फ्रेंड्स, दो सीटें फिर विड्रॉल की गई। इस अब आपकी जो सीट्स बचती है वो है आपकी अठारह सौ सतासठ, अठारह सौ सतासठ सीटें। अब यदि आप ये नोटिफिकेशन को सही से पढ़ते हैं, इनके टर्म एंड कंडीशन को सही से पढ़ते हैं, तो यहाँ आप देख सकते हैं number of post are tentative and may be increase और decrease from time to time for different categories of post. Next यदि आप इस लाइन को, इस पैराग्राफ को पूरा पढ़ेंगे तो लास्ट में आप देख सकते हैं the number of vacancy and reservation of post is liable to alterated without any notice. मैं आपको एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहूंगा फ्रेंड्स, यदि ये सीट्स जो पाँच सौ छप्पन की इसमें ऐड हुई है, यदि वो कम भी हो जाती है तब भी फ्रेंड्स आपके आई JOA IT आठ सौ सत्रह की फाइनल कट ऑफ में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आने वाला है।
वो क्यों दोस्तों जानने के लिए मुझे कमेंट करिए, मैं नेक्स्ट वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा कि क्यों आपकी फाइनल कट ऑफ में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आएगा। उम्मीद करता हूं आज की जो ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी, काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी होगी, नॉलेजेबल लगी होगी। Bye bye, take care.